Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, पिछले कुछ वीडियोस से Facebook Ads सीरीज के अंदर हम लोग बात कर रहे हैं किस टाइप से हम लोग ई कॉमर्स बेस्ड एड्स जो है या हमारे जो कैटलॉग एड्स होते हैं उसको किस तरीके से हम लोग रन कर सकते हैं, और उसके लिए जिस इकोसिस्टम को हमें सेटअप करना था या जो प्राइमरी चीज़ें हैं जिनको हमें सेटअप करना है वो सारी चीज़ें लगभग लगभग हम लोग देख चुके हैं। और अब इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किस तरीके से हम कैटलॉग सेल्स का जो कैंपेन है उसको हम लोग सेटअप कर सकते हैं। तो गाइज अगर कोई डायरेक्टली इस पर्टिकुलर वीडियो के ऊपर लैंड किया हुआ है तो इससे पहले मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हुए हैं, मतलब आपको इसी से पीछे वाले जो कुछ वीडियोस हैं आप जाकर देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा किस टाइप से मैंने ये पूरा इकोसिस्टम जो है वो सेटअप किया है, चाहे वो हमारे ई कॉमर्स बेस्ड इवेंट्स की ट्रैकिंग हो तो किस तरीके से हम जो प्लगइन्स हैं उनको यूज़ करके हमारी जो ई कॉमर्स बेस्ड इवेंट्स हैं उनकी ट्रैकिंग को एक्टिवेट कर सकते हैं, उनकी ट्रैकिंग कर सकते हैं, पिक्सल्स में हम देख सकते हैं। इन सारी चीज़ों को मैंने सेटअप किया था और उसके बाद हम लोगों ने कैटलॉग क्रिएट किया था। उसके बाद हम लोगों ने बात करी थी कि फीड्स को किस तरीके से हमें क्रिएट करना है और ये भी बात करी थी कि कौन सा तरीका हमें लगाना है फीड्स को क्रिएट करने के लिए और क्यों उस तरीके को हम लोग यूज़ करेंगे। तो गाइस बहुत सारी चीज़ें हम लोग सेटअप कर चुके हैं। नाउ सीधे सीधे हमें जाना है अब हमारे एड्स अकाउंट के ऊपर या एड्स मैनेजर के ऊपर और यहाँ से हमें कैटलॉग सेल्स एड्स जो है उनको रन करना है। तो मैं ये सारी चीज़ें प्रैक्टिकली आपको बता देता हूँ। तो गाइस सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें जाना है इस कन्वर्सन वाले सेक्शन में और यहाँ पर आप देख रहे हो कैटलॉग सेल्स, और कैटलॉग सेल्स में अब देखो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाता है जहाँ पर आप डायरेक्टली जो है वो कैटलॉग सेलेक्ट कर सकते हो। तो अगर आपके पास मल्टीपल कैटलॉग्स होते हैं तो आपके पास यहाँ पर ड्रॉप डाउन में वो डिफरेंट डिफरेंट कैटलॉग्स जो हैं वो दिख जाएंगे, तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से वहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। मैंने जो कैटलॉग बनाया हुआ वो मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब गाइस यहाँ पर आप इस बात को ध्यान समझो, हमारे कैटलॉग के अंदर कुछ प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, और वो जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी अपनी कुछ प्रोडक्ट आईडी है, उनका अपना कुछ प्राइस है, राइट, उन प्रोडक्ट्स के अपने कुछ एट्रीब्यूट्स हैं। और गाइस जो हमारी वेबसाइट के ऊपर पिक्सल लगा हुआ है वो भी पिक्सल जो है वो जब कोई प्रोडक्ट, जैसे प्रोडक्ट पेज कोई ओपन होता है या कोई प्रोडक्ट व्यू होता है या ऐड टू कार्ट होता है, तो उस प्रोडक्ट की जो प्रोडक्ट आईडी है उसको वो पिक्सल कैप्चर करता है कि भाई ये वाला प्रोडक्ट जो है वो प्रोडक्ट व्यू हुआ है। इस तरीके से ये सिस्टम काम करता है। तो गाइस हमें क्या करना होगा, हमें हमारे कैटलॉग को और जो हमारा पिक्सल है उसको हमें कनेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर जो आपका नोटिफिकेशन दिख रहा है वो इसी चीज़ के लिए आपको नोटिफाई कर रहा है कि आप अपने पिक्सल को और आपका जो कैटलॉग है उसको आप कनेक्ट कर दें, राइट, ताकि ये और अच्छे तरीके से जो है वो ट्रैकिंग वगैरह को सेटअप कर पाए और ऑप्टिमाइजेशन कर सके। यही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई देखो, यहाँ पर मैं इस चीज़ को पढ़ के भी दिखा दूँ because it is something very important, right. तो यहाँ पर आप देख सकते हो this catalog isn't connected to a pixel that has event configured for iOS 14.5 plus ad optimization on any domain. This may reduce delivery or reporting for people using iOS 14.5 or later devices. So we have to integrate, right? You can review the pixels connected to your catalog in the कॉमर्स मैनेजर। तो गाइस अगर आप अपने कॉमर्स मैनेजर के ऊपर जाओगे और यहाँ ये जो इवेंट्स वाला सेक्शन है इसके ऊपर जाओगे तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कनेक्ट टू ट्रैकिंग। सो यहाँ पर जाकर आपको जो आपका पिक्सल है उसको आपको यहाँ पर सेलेक्ट करके उसको बस आपको कनेक्ट करना होता है, दैट्स इट. और ये वाला जो आपका एरर है वो यहाँ से गायब हो जाएगा। फाइन। तो हम लोग क्योंकि डेमो कैटलॉग के ऊपर काम कर रहे हैं, डेमो पिक्सल के ऊपर काम कर रहे हैं, तो गाइस यहाँ पर जो हमारा कैंपेन है उसको मैं यहाँ पर भी चाहूँ तो नेम दे सकता हूँ या फर्दर मैं आगे बढ़ूंगा तो भी मैं उसको नेम वहाँ पर दे सकता हूँ, राइट। और ये वाला एरर हमारा पीछा नहीं छोड़ेगा और जब हम लोग एड सेट लेवल पर जाएंगे तभी आप देखोगे इस टाइप के जो एरर है हो सकता है आपको देखने को मिल जाए। तो गाइस यहाँ पर मैं आ जाता हूँ और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ जैसे ये हमारा कैटलॉग ऐड है। अभी गाइस ऐड जो हम लोग रन करेंगे कैटलॉग ऐड, ये सारे ही प्रोडक्ट्स के ऊपर है या कुछ प्रोडक्ट्स के ऊपर है, कुछ प्रोडक्ट की कैटेगरीज के बेसिस पर है, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर उसका नेम रख दोगे। अगर ये कोल्ड ऑडियंस के लिए है तो मैं कोल्ड ऑडियंस रख दूंगा, अगर ये हमारे रीमार्केटिंग ऑडियंस के लिए होगा तो मैं रीमार्केटिंग ऑडियंस रख दूंगा, और रीमार्केटिंग ऑडियंस किस बेसिस पर कर रहे हैं वो हम लोग यहाँ पर मेंशन कर देंगे। तो गाइस यहाँ पर हमारा कैंपेन नेम हो गया। उसके बाद हम लोग नीचे आते हैं यहाँ पर, तो देख रहे हो आप कैंपेन ऑब्जेक्टिव हमारा कैटलॉग सेलेक्ट है, यहाँ पर ये फिर से नोटिफाई कर रहा है। उसके बाद गाइस मैं सिंपली यहाँ से नेक्स्ट कर देता हूँ, मुझे अभी कुछ एबी टेस्ट वगैरह नहीं करना है। और उसके बाद एड सेट का नेम आ गया। तो गाइस एड सेट के नेम में मैं जो तरीका यूज़ करता हूँ वो बेसिकली ये रहता है कि यहाँ पर मैंने कौन सी ऑडियंस टारगेट करी है, फाइन, वो मैं यहाँ लिख देता हूँ। आ, किस टाइप की मैंने ऑडियंस टारगेट करी है, किस लोकेशन की मैंने ऑडियंस टारगेट करी है और किस प्लेसमेंट पे मैंने टारगेटिंग करी है। तो इसके बेसिस पर, मतलब ये मान लो आपकी मेरी एक टेम्पलेट टाइप की है, इसके बेसिस पर जो है मैं जनरली नाम लिख देता हूँ, क्योंकि गाइस जो एड सेट्स होते हैं, एड ग्रुप्स होते हैं, उसमें मेजरली आप जो है ऑडियंसेस को ही टारगेट करते हो। ऑडियंसेस एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, तो फिर आप जो एड सेट्स हैं उनको आइडेंटिफाई भी ऑडियंसेस के बेसिस पर ही करते हो। तो गाइस जैसे मान लेता हूँ यहाँ पर मैं कोल्ड ऑडियंस को टारगेट कर रहा हूँ, तो मैं कोल्ड ऑडियंस यहाँ पर मेंशन कर दूंगा, फाइन। ये हमारी कोल्ड ऑडियंस हो गई जिसको हम टारगेट करें। अगर मैं प्रोडक्ट्स वगैरह को भी मेंशन करना चाहूँ तो वो भी मैं यहाँ पर कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं एक बार के लिए कोल्ड ऑडियंस रख देता हूँ, ठीक है। और अगर ये ऑल ओवर इंडिया कर रहा हूँ मैं तो ऑल ओवर इंडिया मैं यहाँ पर मेंशन कर दूंगा। और उसके बाद लास्ट में अगर हम फेसबुक या इंस्टा पे कर रहे हैं तो वो भी मैं यहाँ पर मेंशन कर दूंगा। तो ये डिपेंड करता है कि आपने एड ग्रुप्स के स्ट्रक्चर किस पर्पस से बनाया, वो पर्पस यहाँ पर जस्टिफाई होना चाहिए, दैट्स इट. उसके बाद गाइज यहाँ पर हमारे पास प्रोडक्ट सेट्स को सेलेक्ट करने का ऑप्शन आता है। तो जैसे मैंने आपको बताया था पिछले वाले वीडियो में जहां पर मैंने बात करी थी आपसे कि प्रोडक्ट सेट्स कितने इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं। तो गाइज यहाँ पर अगर आप देखो तो अभी बाय डिफॉल्ट आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ऑल प्रोडक्ट्स, पर जैसे ही आप ड्रॉप डाउन में जाओगे आप देखोगे कि आपके पास ऑप्शन हैं जितने भी आपने यहाँ पर प्रोडक्ट सेट्स बनाए होंगे। जब मैं सेट्स में यहाँ जाऊँगा अपने कॉमर्स मैनेजर के अंदर या अपने कैटलॉग वाले इंटरफेस पे, तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो प्रोडक्ट सेट्स हैं वो आपको दिख रहे हैं। बाय डिफॉल्ट ना ऑल प्रोडक्ट्स का एक प्रोडक्ट सेट रहता है, उसके बाद आप अपनी एक रिक्वायरमेंट के हिसाब से किस टाइप से आप कैटेगरी या ग्रुप में प्रोडक्ट्स जो हैं उनको आप सेट करना चाहते हैं उसके बेसिस पर आप प्रोडक्ट सेट्स जो हैं उनको क्रिएट कर सकते हैं।
तो गाइस मैं मान लेता हूँ कि यहाँ पर मैं उन प्रोडक्ट्स को टारगेट करना चाहता हूँ जिनका जो प्राइस है वो अबव थर्टी है, तो मैं ये सेलेक्ट कर लूँगा। Then I will go ahead with the daily budget, कि जैसे मैंने यहाँ पर डेली बजट लेट से मैंने फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ रख दिया यहाँ पर डेली बजट, और उसके बाद हम लोग नीचे आ जाएंगे यहाँ पर। And now very important point कि यहाँ पर गाइस जो हमें ऑडियंस सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलता है, ये दो तरीकों से हम लोग यहाँ पर ऑडियंस सेलेक्ट कर सकते हैं। मतलब एक हमें कोल्ड ऑडियंस सेलेक्ट करने का ये ऑप्शन देता है और साथ ही साथ हमें रीमार्केटिंग ऑडियंस भी यहीं से सेलेक्ट करने का ऑप्शन देता है। ये एडवांटेज आपका होता है जब आप कैटलॉग और पिक्सल्स ये सारी चीज़ें आप कनेक्ट कर लेते हो, तो फिर आप इस पोटेंशियल को जो है वो यूज़ कर पाते हो। तो गाइस यहाँ पर देखो, सबसे पहले तो आप देखो यहाँ पर फिर से जो है ना वही एरर आ रहा है, अ पिक्सल और app is required to retarget your ad, fine. तो क्योंकि हम लोगों ने अभी एसोसिएट नहीं किया, हम कनेक्ट कर लेंगे अगर, तो ये वाली एरर जो है हमारी दूर हो जाएगी। बट यहाँ पर आप देखो इंपॉर्टेंट चीज़ कि यहाँ पर आपको दिख रहा है find prospective customers even if they haven't interacted with your business, which means that they are prompting about cold audience. ये बोल रहे हैं कि अगर आपको कोल्ड ऑडियंस टारगेट करनी है तो वो आप यहाँ से टारगेट कर सकते हो। तो कोल्ड ऑडियंस को टारगेटिंग करने का बिल्कुल पुराना ही जैसा हमारा इंटरफेस था वैसे ही आप देखते हो यहाँ पर कोल्ड ऑडियंस को टारगेट करना, ऑडियंस को टारगेट करते हैं, नैरो ऑडियंस, इन सारी चीज़ों के ऊपर बहुत डिटेल में वीडियो बना चुका हूँ मैं। तो आप प्लेलिस्ट को अगर रेगुलरली फॉलो कर रहे होंगे तो वो चीज़ें आपको बताऊंगी। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से जो है आपका जिस भी नेचर का प्रोडक्ट है उसके हिसाब से जो आप ऑडियंसेस हैं उनको आप यहाँ पर टारगेट कर सकते हैं। और उसके बाद अगर मैं यहाँ पर आपको रीटारगेट एड्स के ऊपर लेकर जाऊं तो आप देख सकते हो यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरिया बन-, मिलते हैं जिसके बेसिस पर जो है आप ऑडियंसेस को क्रिएट कर सकते हो या टारगेट कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देखो व्यूड और added to cart but did not purchase, right. तो जिन लोगों ने हमारे प्रोडक्ट को देखा है या उसको ऐड टू कार्ट किया है बट परचेज नहीं किया, उन लोगों को हम टारगेट कर सकते हैं। Added to cart but did not purchase, हम उनको टारगेट कर सकते हैं। तो उसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख रहे हो अपसेल प्रोडक्ट्स। तो अपसेल का सीधा सा मतलब होता है कि जिन्होंने पुराने प्रोडक्ट्स के साथ इंटरेक्ट किया है, दूसरे प्रोडक्ट्स जो है उनके साथ इंटरेक्ट किया है, तो उनको अब आप ये वाला प्रोडक्ट सेट जो है वो एडवर्टाइज करना चाहते हैं जो आपने यहाँ पर सेलेक्ट किया, right. So this is the product set जिसको हम ऐड के फॉर्म में दिखाना चाहते हैं। बट यहाँ पर अगर आप देखो तो जैसे मैं अपसेल सेलेक्ट करता हूँ, it is giving us option कि आप किन लोगों को अपसेल करना चाहते हो। मैंने कहा कि मैं उन लोगों को अपसेल करना चाहता हूं जिन्होंने मेरे बेस्ट सेलिंग जो प्रोडक्ट्स हैं उनके साथ, अगर आप यहां पर देखो, उनके साथ जो है इंटरैक्ट किया है, यानी कि व्यू किया है उन प्रोडक्ट्स को, या फिर उन प्रोडक्ट्स को जो है वो ऐड टू कार्ट किया है। तो अगर किसी ने इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट सेट से किसी भी प्रोडक्ट को व्यू या ऐड किया हुआ है तो उस पर्टिकुलर बंदे को हम ये वाला जो हमारा प्रोडक्ट सेट है उसके थ्रू हम लोग एड्स दिखा सकते हैं, या इस वाले प्रोडक्ट सेट के जो एड्स हैं वो दिखा सकते हैं। यहाँ पर जो आप देख रहे हो, जो हम लोगों ने प्रोडक्ट सेट सेलेक्ट किया हुआ है, यहाँ पर ये वाला प्राइस अबव थर्टी वाला, इसके हम लोग एड्स दिखा सकते हैं। तो गाइस ये हमें ऑप्शन मिलता है, क्रॉस सेल कर सकते हैं हम लोग प्रोडक्ट्स। और उसके बाद गाइस अगर हमारी जो भी ऑडियंस है उसको हम एक्सपैंड करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि फेसबुक जो भी हम लोगों ने ऑडियंस टारगेटिंग करी है उससे मिलते जुलते और लोगों को भी हमारी जो ऐड है वो दिखाए, तो वो हम सेलेक्ट कर लेंगे। Then we have the option of placements. तो जनरली मैं ऑडियंस नेटवर्क को एक्सक्लूड कर देता हूँ, मैसेंजर को एक्सक्लूड कर देता हूँ, और मैं थोड़ा सा इस चीज़ के ऊपर ज़्यादा फोकस करता हूँ कि मेरे जो एड्स हैं वो फीड में दिखाई दें, तो उसके हिसाब से मैं चीज़ों को यहाँ पर सेलेक्ट कर लूँगा। और उसके बाद अगर आप नीचे आ जाएं यहाँ पर तो ऑप्टिमाइजेशन फॉर एड डिलीवरी का आपको ऑप्शन मिलता है। तो एक बात ध्यान रखें, अगर आप कोल्ड ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं तो मेजरली आप जो है लिंक क्लिक्स के ऊपर फोकस करें, लेकिन अगर आप रीटारगेट कर रहे हैं किसी ऑडियंस को या आपके एड अकाउंट के अंदर बहुत सारे कन्वर्जन्स आ चुके हैं, कन्वर्जन्स का मतलब सीधा सा मेरा यहाँ पर है कि आपके इवेंट्स मैनेजर के अंदर या पिक्सल के अंदर अगर आप ये देख रहे हो कि जो कन्वर्जन वाले इवेंट्स हैं वो काफ़ी हो चुके हैं, then you can go ahead और फिर आप जो है अपने कन्वर्जन इवेंट्स के ऊपर जो है वो ऑप्टिमाइजेशन कर सकते हैं। फाइन, तो यहाँ पर आप देखो इवेंट टाइप परचेज तो मैंने सेलेक्ट किया, but again it is showing us the error because वो कॉन्फ़िगरेशन नहीं है। फाइन, उसके बाद गाइस यहाँ पर हम लोग इसको बाय डिफॉल्ट जो सेटिंग है उसी के साथ ऐसे ही छोड़ देंगे। यहाँ पर अगर आप देखो तो एट्रीब्यूशन सेटिंग्स भी बाय डिफॉल्ट ठीक है और and when you get charge impression ठीक है, डिलीवरी टाइप स्टैंडर्ड ठीक है। तो यहाँ पर मेन हमें जो सेटिंग्स देखने को मिलती है, डिफरेंट टाइप की जो सेटिंग्स देखने को मिलती है वो होती है हमारी बेसिकली ऑडियंस टारगेटिंग को लेकर। तो उसके बाद गाइस हम लोग नेक्स्ट के ऊपर आ जाएंगे और हम बात करेंगे कि हमारे जो प्रोडक्ट्स जो कैटलॉग के अंदर थे वो अब किस तरीके से लोगों को दिखाई देंगे। तो देखो हमें यहाँ पर प्रोडक्ट्स की इमेजेस वगैरह ये सारी चीज़ें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं ऐड करने की ज़रूरत है? क्योंकि हम लोगों ने ऑलरेडी ना कैटलॉग के अंदर वो सारी इन्फॉर्मेशन डाल दी है। तो इसीलिए हम लोगों ने कैटलॉग बनाया था ताकि जो वेबसाइट के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स हैं ना, उन प्रोडक्ट्स को हमें यहाँ पर ऐड ना करना पड़े। फाइन, तो यहाँ पर अगर हमें इंस्टाग्राम के ऊपर भी एडवर्टाइज करना है तो मैं अपनी इंस्टाग्राम प्रोफाइल जो है वो भी सेलेक्ट कर लूँ, क्योंकि ये डमी अकाउंट है तो आप देख रहे हो मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम अकाउंट आपको यहाँ पर दिख रहा है और यहाँ पर कुछ आपको एरर्स भी दिख रहे हैं क्योंकि हम लोगों ने जो हमारा इवेंट सोर्स है that is actually the pixel, उसको हम लोगों ने कनेक्ट नहीं किया। उसके बाद गाइस मैं यहाँ पर डायनामिक फॉर्मेट्स एंड क्रिएटिव्स को सेलेक्ट रखूंगा ताकि जो हमारे प्रोडक्ट्स हैं, फाइन, जो हमारे प्रोडक्ट्स हैं वो अकॉर्डिंग टू यूजर जो है उसके हिसाब से ही दिखाई दे। मतलब अगर हमारे कुछ स्पेसिफिक प्रोडक्ट्स इस टाइप के हैं कि फेसबुक को लगता है कि इन प्रोडक्ट्स को अगर हम इन यूजर्स को दिखाएंगे तो फिर कन्वर्जन होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो यहाँ पर इस पॉइंट ऑफ व्यू के लिए हमने डायनामिक फॉर्मेट और जो हमारा डायनामिक क्रिएटिव वाला ऑप्शन है इसको हम लोगों ने ऑन करके रखा हुआ है। जो हमारा मीडिया आनी है, यानी जो हमारी इमेजेस वगैरह आनी है, those will be coming from the catalogue. तो हम लोगों ने यहाँ पर अपना कैटलॉग सेलेक्ट कर रखा है, प्रोडक्ट सेट हमारा ये है। उसके बाद गाइस यहाँ पर आपके पास ऑप्शन है कवर मीडिया का, तो हम लोगों ने यहाँ पर डायनामिक वीडियो सेलेक्ट कर रखा है। गाइस कुछ जगहों पर ऐसा होता है कि आपकी जो कवर मीडिया है वो शो होती है, मतलब कुछ टाइप के प्लेसमेंट्स में आपकी कवर मीडिया शो होती है। तो क्योंकि हम लोगों ने बा-, बाकी सारी चीज़ें डायनामिक रख रखी हैं तो मैं यहाँ पर इसको भी डायनामिक वीडियो ले लेता हूँ। उसके बाद गाइस हमारे पास यहाँ पर प्राइमरी टेक्स्ट मेंशन करने का ऑप्शन आता है, जो बेसिकली हमारे ये जो प्रोडक्ट्स हैं इनके ऊपर हमें दिखता है। तो यहाँ पर आप ऑफर्स वगैरह जो है उनको मेंशन कर सकते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पर अगर जाता हूँ तो मैं यहाँ पर मेंशन कर सकता हूँ हेलो, या यहाँ पर मैं मेंशन कर सकता हूँ गेट फिफ्टी परसेंट ऑफ, या जो भी हमारे ऑफर्स हैं वो हम लोग यहाँ पर ऑफर्स मेंशन कर सकते हैं, राइट। अगर हमारा कुछ कूपन कोड है तो वो भी हम यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, यूज कूपन कोड लेट से फ्री ट्वेंटी या ऑफ ट्वेंटी, इस टाइप से हम लोग कूपन कोड मेंशन कर सकते हैं। यहाँ मैं लिख सकता हूँ बिग दिवाली सेल, राइट। सो ये सारे एलिमेंट्स हम लोग हमारे प्राइमरी टेक्स्ट में लिख सकते हैं ताकि हम सेल को ट्रिगर करा सकें, राइट। और इन सारी चीज़ों से जो आपका सीटीआर वगैरह काफ़ी इंप्रूव होता है। उसके बाद गाइस हमारे पास यहाँ पर हेडलाइन का ऑप्शन है, तो अगर आप हेडलाइंस देखोगे तो यहाँ पर आप देखते हो दिस इज द हेडलाइन. तो हेडलाइन में हम डायनामिक एलिमेंट जो है वो यहाँ पर दिखा रहे हैं। जैसे अगर आप देखो तो मैंने प्रोडक्ट नेम दिखाया, अब आपको लगता है प्रोडक्ट नेम के साथ आप ब्रांड भी दिखाना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हो। तो अब आपके product name as well as आपको ब्रांड यहाँ पर दिखाई देगी। अगर आप ये चाहते हो कि हर प्रोडक्ट नेम के साथ साथ जो उसका प्राइस है वो बाय डिफॉल्ट यहाँ पर आ जाए तो that we can also do. तो मैं यहाँ पर पहले तो जैसे नेम ले लेता हूँ प्रोडक्ट का नेम, और उसके बाद मैं उसका जो प्राइस है वो यहाँ पर शो करा देता हूँ। प्रोडक्ट नेम आ जाएगा और प्रोडक्ट का जो प्राइस है वो आ जाएगा। तो गाइस इस टाइप से हमारे जो कुछ एड्स है वो यहाँ पर दिखाई देंगे। और यही एडवांटेज होता है कैटलॉग का, क्योंकि ये सारी चीज़ें ऑलरेडी कैटलॉग के पास हैं, इसलिए आपको मैनुअली कुछ भी एंटर करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद गाइस यहाँ पर आपके पास डिस्क्रिप्शन है, तो यहाँ डिस्क्रिप्शन में भी आप कुछ सीटीए बेस्ड चीज़ें मेंशन कर सकते हैं। आप ध्यान रखें ये आपका जो कॉल टू एक्शन बटन है ये आपका शॉप नाउ ही हो, तो ये एक बेहतर चीज़ है। फाइन, यहाँ पर आप देख सकते हो शॉप नाउ है, और उसके बाद सिंपली आपको जो आपकी वेबसाइट का यूआरएल है वो यहाँ पर मेंशन करना है, जो आपके होम पेज का यूआरएल है। और आप चाहो तो इसको प्रीव्यू करके भी देख सकते हो। जैसे मैं अगर एडवांस्ड प्रीव्यू के ऊपर जाता हूँ तो आपको यहाँ पर ये प्रीव्यू दिखाई देगा। उसके अलावा आप शेयर कर सकते हो इसको, सेंड नोटिफिकेशन टू फेसबुक, तो आपके मोबाइल के ऊपर जो एक नोटिफिकेशन आ जाएगा जिसमें ये बिल्कुल ना किस टाइप से लोगों को ऐड दिखाई देगा उस हिसाब से जो है वो प्रीव्यू दिखाई देता है इसका। तो आप मेक श्योर करें कि आप इन सारी चीज़ों को एक बार देख लें, यानी कि जो प्रीव्यूज़ हैं वो आप शेयर करना चाहते हैं जैसे क्लाइंट के साथ, तो क्लाइंट के साथ आप शेयर कर लें, बट प्रीव्यू आप ज़रूर देख लें और चेक कर लें देख देख के कि भाई जब मैं इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ तो इसी प्रोडक्ट के पेज के ऊपर लेकर जा रहा है कि नहीं। वैसे वो इसी प्रोडक्ट पेज के ऊपर लेकर जाएगा, बट आप देख ज़रूर लें कि उसी के ऊपर लेकर जा रहा है कि नहीं। फाइन। उसके बाद गाइस यहाँ पर जब आपका पिक्सल कनेक्ट हो जाएगा तो आप इसको पिक्सल को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो, ट्रैकिंग में दिखाएगा, and then you just go ahead and publish it. तो जो मेजर चीज़ें इसमें समझने की वो ये है कि आपको कोल्ड ऑडियंस टारगेट करने का ऑप्शन मिलता है, एज वेल एज आपको रीटारगेटिंग वाली ऑडियंस को भी टारगेट करने का ऑप्शन मिलता है on the basis of different different parameters या डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस जो हम लोगों ने देखा था, ठीक है। तो उसके बेसिस पर आप टारगेटिंग कर सकते हो। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग कि आपको यहाँ पर कोशिश करनी कि ज़्यादातर जो एलिमेंट्स हैं उनको डायनेमिक आप रखो और जो प्रोडक्ट सेट है ना उसको आप लोग ऑप्टिमाइज रखो। ऐसा मत करो कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के जो प्रोडक्ट्स हैं वो एक ही प्रोडक्ट सेट में आ जाए, वहां पर फिर ऑप्टिमाइजेशन में ना बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं। तो अगर आपने ये सारी चीजें कर रखी है और उसके बाद ये सारे डायनेमिक एलिमेंट्स जो है उनको आप यूज करते हो, देयर आर हाई चांसेस कि आपको बेहतर जो है वो रिजल्ट देखने को मिले। तो गाइज आई बिलीव आपको समझ में आ गया होगा। एक बेसिक वीडियो है कि अगर आपको ई कॉमर्स आर्ट स्टार्ट करने हैं तो किस तरीके से आप स्टार्ट कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.